टीवी के मशूर एक्टर मोहित मलीक और एक्ट्रेस अदिती मलीक चोटे परदे के चहेते कपल में से एक है। दोनों इस वक्त एक्टिंग के दुनिया से बले ही धूरे लेकिन अक्सर सोशल मीडिया पर चर्चा में बने रहते हैं। कुछी दिनों पहले मोहित मलीक रोही शेटी के खत्रों के खिलाडी बारा में नजर आये थे, जहां उनकी परफॉर्मेंस को खुब पसंद किया गया था। वही हाली में उन्हें लेकर एक खुश कबरी सुनने को मिल रही है। दरसन मोहित मलीक और अदिती मलीक जल्दी पापा ममी बनने वाले हैं। दोनों घर में जल्दी नन्ने महमान का स्वागत करते नजर आएंगे। मोहित मलीक और अदिती मलीक से जोड़ी ये खबर तेजी से एंटरटेन्मेंट गलियारों में फैल रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अदिती मलीक की प्रेंगनेंसी को तीन महीने बीच चुके हैं। हाला कि इस बारे में मोहित मलीक के अदिती मलीक की और से आधारिक तोर पर कुछ नहीं कहा गया है। अभी तक कपल ने सोशल मीडिया पर भी इस बात का एलान नहीं किया है। लेकिन कपल अपने बच्चे के लिए बेहद एक्साइटेर है। बताया जा रहा है कि मोहित मलीक ने बच्चे के आने की खुशी में अभी से ही वक्त निकालना शुरू कर दिया है। बतादे की मोहित मलीक और अदिती मलीक साल 2021 में पहली बार ममी पपा बने थे। एक्ट्रेस ने बेटे को जन दिया था जिसका नाम उन्होंने एक भी रखा था। अपने एक इंटर्विव में मोहित मलीक ने बताया था कि खत्रों के खिलाडी 12 में शामिल होने का एक कारण उनका बेटा था। खास बात तो ये है कि रोही शेटी के शो में मोहित मलीक ने फिनाले तक अपना सफर तैय किया था। खत्रों के खिलाडी 12 की शूटिंग पूरी करके लोटने पर मोहित मलीक काफी भावुक हो गए थे। क्योंकि एक्टर ने लंबे समय से अपने बेटे को नहीं देखा था। लाल आपकी क्या रहा है इस खबर के बारे में हमें कमेंट्स में ज़रूर बताईए। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।